Hello friends, welcome to Zee Study. तो आपका जो दुर्गा शक्ति का एग्जाम था वो हो चुका है और उम्मीद है आप सभी बच्चों का एग्जाम बहुत अच्छे से गया होगा। एग्जाम खत्म होने के बाद ही सभी बच्चों के कमेंट आ रहे थे जो मैंने पोस्ट डाली थी कि सर cut off बता दो, मेरे पचपन सही है, मेरे पचास सही है, मेरे साठ सही है, ठीक है, कितने क्वेश्चन वाले हम तैयारी करें फिजिकल की, कितने वाले नहीं करें। तो देखिए अभी इनका जवाब मिल जाएगा आपको थोड़ी देर में, जो भी होगा। और एक दो जो आपके लिए इन्फॉर्मेशन थी वो मुझे देनी थी। तो एक तो आपकी रहेगी आंसर की से रिलेटेड, जो आपकी ऑफिशियल आंसर की कब आने वाली है, और एक आपकी जो है अटेंडेंस वगैरह कितनी रही थी जो आप कल एग्जाम दे करके आए थे इसमें, ठीक है। तो ये दो चार इन्फॉर्मेशन है और आपके जो क्वेश्चन थे दो चार, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे वीडियो में, तो एंड तक बने रहिए, आपके सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ जो आपकी आंसर की से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन मिली है, तो ये रहेगी आपकी। देखिए तो ये आपको पेपर की कटिंग दिख रही होगी, यहाँ पर लिखा हुआ है आज जारी की जाएगी आंसर की, ठीक है। तो देखिए दुर्गा वाहिनी के लिए आयोजित की गई महिला कांस्टेबल भर्ती परीक्षा की आंसर की सोमवार को जारी की जाएगी। तो आज ही अपना सोमवार, तो सोमवार को जारी करने के लिए बोला गया है और तीन दिन के भीतर अभ्यर्थी अपनी आपत्ति दर्ज करा सकेंगे। तो जो आपकी आंसर की आने के बाद जो भी आपको डाउट लगता है किसी भी क्वेश्चन में, अगर कोई भी डाउट लगता है तो आपको जो एक लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ पर जाकर आप क्या कर सकते हो, ऑब्जेक्शन लगा सकते हो उसके ऊपर, क्वेश्चन के ऊपर, जो भी आपको डाउट में लगता है, ठीक है। और इसके बाद ही परिणाम घोषित किया जाएगा। तो ये तीन दिन के लिए आपका लिंक ओपन रहेगा, तीन दिन के अंदर जितने भी आपके डाउट हैं वो सभी क्लियर हो जाएंगे, आपको वहाँ पर जो है अपने डाउट डाल देने हैं, ठीक है। तो ये तो थी आपकी जो इन्फॉर्मेशन थी, ये थी आंसर की से रिलेटेड, ठीक है। ये आपकी आंसर की आज तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो बोलते हैं उस दिन तो होता नहीं है, उससे एक दो दिन आगे पीछे चलता रहता है इनका एच एस एस सी वालों का। तो अभी आज के लिए बोला, हो सकता है आज शाम तक आ भी जाए और शायद कल को भी आ जाए, ठीक है। तो कुछ पक्का नहीं है, तो आज या कल के अंदर आने की संभावना है, ठीक है। उसके बाद फिर आपके फिजिकल स्टार्ट कर दिए जाएंगे। तो अभी देखिए जो नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन अपने पास है वो है जो कल आपका एग्ज़ाम हुआ था उसके अंदर कितने प्रतिशत बच्चे जो है उपस्थित रहे थे। तो देखिए अभी वो भी देख लेते हैं हम। तो एक कटिंग ये है अपने पास, तो यहाँ पर देख सकते हो आप, दुर्गा वाहिनी के लिए ग्यारह जिलों में हुई परीक्षा पैंतालीस प्रतिशत ही परीक्षा देने पहुंची। तो आपके जो फोर्टी फाइव परसेंट बच्चे थे दुर्गा शक्ति वाले, वही थे जो एग्ज़ाम के अंदर पहुँचे हैं। पचपन परसेंट बच्चों ने एग्ज़ाम नहीं दिया। देखिए कुछ बच्चे तो ये थोड़ी सी एच एस एस सी की भी यहाँ पर मिस्टेक मानता हूँ मैं, जो ये था अपना एडमिट कार्ड जो दिए थे वो टाइम टू टाइम दिए थे। कुछ बच्चे बाहर और कहीं पर भी रहते हैं जो टाइम पर नहीं आ पाते इतनी दूर से, ठीक है। तो थोड़ा सा इनको पहले जो एग्ज़ाम सिटी बता देनी चाहिए थी कहाँ पर एग्ज़ाम है, उसके अकॉर्डिंग ही बच्चे अपनी तैयारी रखते, कहाँ पर जाना कहाँ पर नहीं, ठीक है। तो थोड़ा सा ये गलत चीज़ थी अब की बार, जो एग्ज़ाम सिटी बता देनी चाहिए, जो एडमिट कार्ड है वो भले ही आप चार दिन पहले निकाल दो। तो एक इन्फॉर्मेशन आपके लिए ये थी कि आपके जो है फोर्टी फाइव परसेंट बच्चे ही जो उपस्थित रहे थे, ठीक है। तो बच्चों बच, बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे, बता रहे थे सर मेरा इतनी दूर एग्ज़ाम आया है, इतनी दूर आया, जाऊँ या नहीं जाऊँ। तो वैसे तो जाना चाहिए, चाहे जहाँ मर्जी आ जाए एग्ज़ाम, अगर आपने तैयारी की है अच्छे अच्छे से तो आपको जाना चाहिए ज़रूर, ठीक है। आपकी ड्यूटी भी तो कहीं पर आ सकती है ना, पूरे हरियाणा के अंदर कहीं भी ड्यूटी आ सकती है तब भी तो करोगे आप, ठीक है। तो चलिए अभी जो आपका जो कट ऑफ वाला मामला है जो आपका बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड रहता है हर बार, उसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कट ऑफ के बारे में आपके जो HSSC के चेयरमैन है अभी तक उसको भी नहीं पता है कि cut off क्या जाएगी। आपके आंसर की चेक हो लेंगी, आंसर चेक हो लेंगे, आंसर शीट चेक हो लेगी, उसके बाद ही उसको भी पता चलता है कि cut off कितनी बढ़ानी है, कितनी जाएगी, कितनी नहीं, ठीक है। तो आपको जो cut off के बारे में अभी कोई नहीं बता सकता। देखिए अभी जो मेल कांस्टेबल का जो एग्जाम हुआ था वो थोड़ा सा मॉडरेट या हाई मॉडरेट लगा लो आप उसको, तो थोड़ा सा लेवल का एग्जाम था वो जो अभी हुआ था मेल कांस्टेबल का। तो सभी जो अपने टीचर थे, सभी टीचरों ने जो भी cut off डाली थी बहुत कम डाली थी, कितनी जाएगी इतनी जाएगी। तो क्या हो गया, अभी जो आपने देखा होगा जो रिजल्ट आया है तो उससे बहुत ज़्यादा हाई, एक दो क्वेश्चन नहीं, पाँच पाँच सात सात आठ आठ क्वेश्चन जितने बताए गए थे उनसे आठ सात पाँच सात क्वेश्चन हाई गई है, ठीक है, उससे और भी ज़्यादा हाई गई है जितने भी बताए गए थे। तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो जितने भी टीचर ने बताया था वो सभी गलत है, ठीक है। सभी अपना आइडिया लगाते हैं फ्रेंड्स, ये नहीं है कि कोई भी टीचर आपको गलत गाइड करता है। सभी अपना जो आइडिया होता है, एक जो डाटा होता है उसके अनुसार आइडिया लगाया जाता है कि कहाँ तक जा सकती है। कई बार वो आइडिया स्टिक बैठ जाता है, कई बार होता है कि वो गलत भी हो जाता है, ठीक है। आप बार बार कमेंट करते रहते हो एग्जाम होते ही, सर cut off बता दो, मेरे इतने क्वेश्चन है, मेरे उतने क्वेश्चन है। इसीलिए जो जो भी टीचर होता है उसकी थोड़ी सी मजबूरी हो जाती है, इसलिए वीडियो बनानी पड़ती है उनको इस टॉपिक से रिलेटेड, cut off वगैरह से। नहीं किसी को कोई शौक नहीं है कि अपने बच्चों को कोई भी गलत गाइड करे, ठीक है। सभी ये चाहते हैं कि मेरा नाम अच्छा बना रहे, ठीक है, कोई गलत नहीं चाहता फ्रेंड्स आपके बारे में। तो आप इसको गलत वे में ना लेकर जाया करें, जो भी cut off आगे पीछे हो जाती है उसको गलत वे में आप लेकर ना जाएँ, ठीक है। तो देखिए अभी मैं भी आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ, ठीक है। वो अभी आपको मानना है नहीं मानना, जो भी मेरा एक्सपीरियंस है इतने सालों का वही मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। देखिए अभी जो फॉर्म फिलअप हुए थे वो हुए थे आपके डेढ़ लाख के अप्रोक्स। देखिए ये कोई फिक्स डेटा नहीं है, कहीं कहीं पर आपको लिखा मिलेगा एक लाख चालीस हज़ार, कहीं पर एक लाख छियासठ हज़ार, ठीक है। तो ये हर जगह अलग अलग डेटा मिलेगा आपको, हर न्यूज़पेपर में अलग अलग मिलेगा। तो इसको आप अप्रोक्स मान सकते हो डेढ़ लाख के करीब, ठीक है, एक लाख पचास हज़ार के करीब आपके जो थे फॉर्म फिलअप हुए थे। अब देखिए जो अटेंडेंस रही है वो मैंने अभी दिखाया आपको कितनी है, 45% अटेंडेंस रही है। तो अगर इसमें डेढ़ लाख में से आप 45 निकालोगे तो अप्रोक्स कितने बच्चे जो थे कल एग्जाम देने गए थे वो सड़सठ हज़ार पाँच सौ के आसपास, सड़सठ हज़ार पाँच सौ या इसको सत्तर हज़ार मान सकते हो आप, इसके आसपास बच्चे जो कल एग्जाम देने गए थे। इतने बच्चों में हज़ार दो हज़ार से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। उसके बाद देखिए जो अभी जो मैंने पोलिंग करवाई थी, चलिए मैं उससे पहले आपको एक बार पोलिंग दिखा देता हूँ कितने बच्चों के कितने क्वेश्चन सही थे। आप कहीं पर भी चेक करोगे यही मिलेगा आपको। तो देखिए अभी ये पोलिंग मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए आपके जो 55 क्वेश्चन तक कितने परसेंट यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो 55 से नीचे हैं ये 20 परसेंट और ये ट्वेंटी सेवन परसेंट, यानी कि ये कितने हो गए आपके फोर्टी सेवन परसेंट बैठते हैं। इसको अप्रोक्स आप फिफ्टी परसेंट मान सकते हो, कुछ बच्चे आगे पीछे कर देते हैं, कहीं पर भी क्लिक कर देते हैं, तो इसको आप फिफ्टी परसेंट मान सकते हो। और कहीं से भी आप चेक करोगे इतना ही मिलेगा आपको अप्रोक्स फिफ्टी परसेंट के आसपास। तो अभी देखिए आपने देखा जो पचास परसेंट बच्चे हैं वो कितने क्वेश्चन तक सही करके आ रहे हैं, वो पचपन क्वेश्चन तक ही सही कर पा रहे हैं जो पचास परसेंट बच्चे हैं। और ये पचास परसेंट देखिए सड़सठ हज़ार पाँच सौ ने एग्जाम दिया था, उनमें से पचास परसेंट निकालोगे तो कितने हो जाएंगे तैंतीस हज़ार सात सौ पचास, यानी इतने बच्चे ऐसे हैं जिनके पचपन क्वेश्चन तक सही हुए हैं। इतने ही बच्चे ऐसे हैं जब पचास परसेंट है तो पचास परसेंट ऐसे बच्चे हैं जो कि आपके पचपन प्लस क्वेश्चन सही करके आ रहे हैं, ठीक है। जो पचपन प्लस क्वेश्चन करके आ रहे हैं वो भी इतने ही बच्चे हैं। अब मान लो चल कुछ बच्चे जो है गलत कर देते हैं पोलिंग में, तो पोलिंग गलत कर देते हैं तो आप जो ये तैंतीस हज़ार सात सौ पचास है इसको आप मान के चलो, और एक दो क्वेश्चन दो चार क्वेश्चन अभी कम भी हो जाते हैं जब आपकी ऑफिशियल आंसर की आएगी, ठीक है। तो आप इसको मानकर चलो कि तीस हज़ार बच्चे, मान लो कि तीस हज़ार बच्चे ऐसे हैं जिनके पचपन प्लस क्वेश्चन सही है, तीस हज़ार बच्चे हैं। और आपके जो अभी फिजिकल के लिए बुलाने हैं तो वो कितने बुलाने हैं, आपकी पोस्ट कितनी थी छः सौ अट्ठानवे, और बुलाने कितने इसके सात गुना, सात गुना बुलाएंगे तो देखिए अभी सात से गुना करोगे तो इसको जो है आपके अड़तालीस सौ छियासी, अड़तालीस सौ छियासी बच्चे अप्रोक्स उनचास सौ के अप्रोक्स जो है आपके बच्चे बुलाए जाएंगे फिजिकल के लिए। अब इतने बच्चे बुलाने हैं यानी कि आपके उनचास सौ के आसपास, और जो पचपन प्लस क्वेश्चन वाले बच्चे हैं वो कितने हैं आपके तीस, तीस हज़ार, तीस हज़ार बच्चे ऐसे हैं जिनके फिफ्टी फाइव प्लस क्वेश्चन सही है। तो अब मुझे बताओ, एक खुद ही आप इतने समझदार होगे, तो जो पचपन क्वेश्चन वाले बच्चे हैं पचपन तक जो करके आ रहे हैं सही, तो उनका क्या नंबर आ जाएगा फिजिकल में? तो कहीं भी कोई भी चांस नहीं है जो फिफ्टी फाइव से नीचे है, ठीक है। अकॉर्डिंग टू मी फिफ्टी फाइव से नीचे किसी का कोई चांस नहीं है। तो फिफ्टी फाइव जिससे कि इस नंबर से नीचे आ रहे हैं, तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप जो अभी आपके कोई भी नेक्स्ट एग्जाम है आप उसकी अच्छे से प्रिपरेशन करो। अगर आप फिफ्टी फाइव तक पहुंच रहे हो अभी इस वाले एग्जाम में तो आप थोड़ी सी और मेहनत करो, आपका जो नेक्स्ट एग्जाम है वो अच्छे से जाएगा और आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो आप उसको अच्छे से करो जो भी आपका नेक्स्ट एग्जाम है। तो मेरे हिसाब से तो नहीं आएगा, बाकी आपकी मर्जी है, आपको जैसा करना है आप कर सकते हो। जो मेरी राय है तो आप अपना टाइम ख़राब मत करना इसके लिए, तो आप जो है नेक्स्ट एग्जाम की तैयारी करो, ठीक है। बाकी आपकी इच्छा है, ये बाद में ये मत बोलना कि कुछ भी हो जाए सर आपने मना किया था, ठीक है। तो जो मुझे लगता है वो मैंने आपको बता दिया। तो पचपन जो पचपन से नीचे वाले हैं उनका तो कोई चांस है नहीं। अभी मैं बता देता हूँ। तो देखिए जो आपके फिफ्टी फाइव प्लस किसी के एससी में कोई बच्चा है और फिफ्टी फाइव प्लस क्वेश्चन बनते हैं उसके फिफ्टी फाइव से साठ के बीच में, ठीक है, अप्रोक्स जो है आपके फिफ्टी फाइव क्वेश्चन अगर सही हो पा रहे हैं तो आप फिजिकल की तैयारी में लग जाओ, ठीक है। हालांकि एक दो क्वेश्चन इससे हाई ही जा सकती है, cut off आपकी डाउन नहीं जाएगी अब की बार। आपने देखा भी होगा जो आपके फीमेल कांस्टेबल का जो एग्जाम हुआ था उसकी cut off भी आपको पता होगा एससी की क्या उनके आसपास, क्या उन क्वेश्चन के आसपास थी।
इक्यावन, बावन, पचास, इसके आसपास जो क्वेश्चन के आसपास आपकी जो आपकी कट ऑफ रही थी जो आपकी फिजिकल के लिए, ठीक है। और आप देख सकते हो उससे तो चार सौ पाँच सौ पोस्ट इसमें कम है, ठीक है ना, तो इसकी तो और भी हाई जाएगी। तो आप मान सकते हो फिफ्टी फाइव प्लस क्वेश्चन जिसके सही है वो कर सकता है, इससे ऊपर भी जाएगी, ठीक है, आप देख लेना, इससे ऊपर भी जाएगी, इससे कम आने की कोई चांस नहीं है। तो 55 प्लस क्वेश्चन जिसके एससी के अंदर सही है तो आप फिजिकल के लिए रेडी हो जाओ और अपनी तैयारी करो, ठीक है। तो वो बाकी आपके जो एक्स्ट्रा मार्क्स हैं उनके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपका फाइनल सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, क्या होगा, ठीक है। तो इससे हाई ही जाएगी, कम नहीं जाएगी। तो आप ये मत पूरे, मैंने कोई पॉइंट टू पॉइंट ये चीज़ नहीं बताई आपको कि फिफ्टी फाइव ही करना है, ठीक है, इससे हाई भी जाएगी, देख लेना आप। और चलिए मैं नेक्स्ट बता देता हूँ। नेक्स्ट जो आपका रहेगा, जो आपके ये है जनरल कैटेगरी वाले और ई डब्ल्यू एस हो गए, बी सी वाले हो गए, तो आपको क्या करना है, जिसके भी सेट प्लस क्वेश्चन सही है तो वो फिजिकल के लिए आप तैयारी करो। जिसके भी सेट प्लस क्वेश्चन सही है, मैं कोई एक्यूरेट नहीं बताऊंगा आपको, इकसठ वाले करो, बासठ वाले करो, सेट प्लस क्वेश्चन वाले से नीचे का मुश्किल है होना, क्योंकि आपको एग्जाम का लेवल पता है, इतना टफ नहीं था, ठीक है। कुछ क्वेश्चन होते हैं फ्रेंड्स, इतना आ, कुछ क्वेश्चन होते ही हैं हर एग्जाम के अंदर, पंद्रह बीस से बीस, दस पंद्रह बीस क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि थोड़े टफ बनाए जाते हैं। अब सौ के सौ क्वेश्चन कोई इतने इजी नहीं देगा कि आप सौ के सौ क्वेश्चन ही करके आ जाओ, ठीक है। तो फिर तो आपको cut off का पता फिर कहाँ जाएगी अगर इतने इजी होंगे तो। दस पंद्रह बीस क्वेश्चन नॉर्मली होते हैं, वो बात अलग है। अब की बार एग्जाम के अंदर इन्होंने जो दुर्गा शक्ति या डिपार्टमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं दिए, एक दो क्वेश्चन ही दिया था, अब की बार दो क्वेश्चन थे पता नहीं, तो इतने ज़्यादा क्वेश्चन दिए नहीं है इन्होंने अब की बार। तो जो फीमेल कांस्टेबल का था उसके अंदर आपने देखा होगा दस क्वेश्चन आए थे। ये तो चलो एच एस एस सी की अलग बात है, हर बार सरप्राइज देना इसका बनता है, हर एग्जाम के अंदर ऐसे ही करती है, तो वो तो इनकी है। तो देखिए अब आप खुद समझ लो फ्रेंड्स, वो आपको पता होगा अब क्या करना है क्या नहीं। जो मुझे आइडिया था, जितना मुझे पता था वो मैंने आपको बता दिया है, अब आप खुद चेक कर लेना आपको क्या करना है, ठीक है। तो अभी जो इन्फॉर्मेशन देनी थी यही थी। आंसर की आपकी आज या कल आ जाएगी, और जो आपकी cut off है आप 55 प्लस वाले ऐसी वाले कर लो, और जो सेट प्लस आपके नंबर जिसके क्वेश्चन सही हैं आप वो ई डब्ल्यू एस हो चाहे जनरल हो चाहे कोई भी हो चाहे अदर स्टेट का हो, तो सेट प्लस वाले अपने फिजिकल की तैयारी रखो, ठीक है। हाई तो जाएगी, इससे भी ऊपर जाएगी, लेकिन कम से कम इतने नंबर वाले जो हैं वो तो कम से कम करो अपनी तैयारी, ठीक है। और फिजिकल की तैयारी करने से कोई मतलब आपको कुछ नुकसान नहीं होगा। दस पंद्रह दिन की बात है, दस पंद्रह दिन के अंदर आपका फिजिकल ही आ जाएगा, ठीक है। ये तो है नहीं कि आपको दो चार महीने आपको तैयारी करनी है, तो दस पंद्रह दिन की बात है, आपकी हेल्थ ही ठीक रहेगी अगर करोगे तो, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स अभी इतनी इन्फॉर्मेशन देनी थी, अगर इससे रिलेटेड कोई और नई इन्फॉर्मेशन होगी तो मैं आप तक पहुंचा दूंगा, ठीक है। तो चलिए।